अगर आपका कंप्यूटर ऑटोमेटिकली bios मोड में एंटर हो रहा है और वहाँ से एग्जिट नहीं हो रहा है तो इस वीडियो को जरूर देखिए। देखिए दोस्तों, मैंने कंप्यूटर को ऑन किया है। ऑन करने के बाद देखिए ये बूट हो रहा है। बूट होने से पहले ये ऑटोमेटिकली bios मोड में जा रहा है। अगर आपका कंप्यूटर में इस तरह प्रॉब्लम हो रहा है तो इस वीडियो को जरूर देखिए। देखिए ये कंप्यूटर ऑटोमेटिकली bios मोड में एंटर हो गए, तो अलग से कोई की प्रेस करने के बाद एंटर रहने का ज़रूरत नहीं है। मैं फिर से एक बार ऑफ करता हूँ, ऑफ करके आपको चेक कराता हूँ क्या प्रॉब्लम हो रहा है। मैं फिर से ऑन किया, उसके बाद सीपीयू के पावर बटन को ऑन प्रेस करता हूँ। प्रेस करने के साथ यहाँ पे dell लोगो आ रहा है। आने के बाद देखिए कोई की प्रेस करने का ज़रूरत नहीं है, कीबोर्ड आपका सामने है। और देखिए ये ऑटोमेटिकली bios मोड में एंटर हो रहा है और यहाँ से किसी भी तरह से एग्जिट नहीं हो रहा है। सेव और एग्जिट करने के बाद भी फिर से यहाँ पे एंटर हो रहा है। तो इस प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए मैं लेफ्ट राइट एरो की को प्रेस करके इजी कंट्रोल के ऊपर आता हूँ। इजी कंट्रोल के ऊपर आने के बाद मैं डाउन एरो को प्रेस करके लॉन्च PXE EPROM policy के ऊपर एंटर करता हूँ। पहले से आपको डू नॉट लॉन्च सेटिंग होता हुआ ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको एंटर की को प्रेस करना पड़ेगा और इस तरह छोटा सा एक मेनू ओपन हो जाएगा। वहाँ से आपको डाउन और अप एरो की को प्रेस करके किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा लेगेसी ओनली। उसके बाद राइट एरो को प्रेस करके सेव एंड एग्जिट के ऊपर आता हूँ और यहाँ पे सेव चेंजेस एंड रीसेट के ऊपर एंटर को प्रेस करता हूँ और फिर से एक बार येस का ऊपर एंटर को प्रेस करता हूँ और यहाँ से सारे सेटिंग सेव हो चुका है। और देखिए ये बूट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। और देखिए जेब्रोनिक्स लोगो आया है और यहाँ पे बूट होने के लिए कमांड मांग रहा है। तो देखिए पहले जो bios में एंटर हो रहा था ऑटोमेटिकली वो प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो चुका है और ये बूट होने के लिए तैयार है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर इस वीडियो में कुछ जानकारी मिला है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैंने इस चैनल में इस तरह का टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो डालता रहता हूँ। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।